इंडिया वर्षिज आश्टेलिया मैच में इंडिया की जीत के बाद कैप्टन रोहित सर्मा पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के अंदर सबका दिल जीतने वाला स्टेटमेंट पोल गए ऐसानों ने क्या बोला वही जानेंगे तो वीडियो के अंतक बने रही है और अगर आप चैनल पे नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबालीजिये ताकि आप पूल अपडेट भी सबसे पहले मिन्स के चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों टीम इंडिया की यहां पे दो रन पर तीन विकेट जा चुके थे जिसके अंदर रोहित सर्मा जीरो पर तो इसान किसन जीरो पर और वहीं पे सरे सैयर भी जीरो पर आउट हो चुके थे यानि की सिच्वेशन बहुत ही जादा नाजुक बन गई थी रोहित सर्मा का कहना था कि उस समय मैं बहुत जादा नर्वस महसूस कर रहा था मैं एक बार तो ऐसे फील कर चुका था कि कहीने कहीं हम पहला ही मुकाबला वर्ल्ड कप का हार जाएंगे लेकिन उसके बाद केल राहुल और विराट कोली ने जो जबरदस्त इनिंग खेली जो स्टार्ट अप दिया यहां पे टीम इंडिया को वो बुष्ट करने का काम कर गया और मैं यहां पे इस मैज का पूरा क्रेटिक कहीने कहीं विराट कोली और केल राहुल की इस पार्टनर्शिप को देना चाहूंगा यह दोनों नहीं होते तो साइध यह मुकाबला भी आज हमारे हाथ में नहीं होता डोईट सर्मा की इस तरह की स्टेटमेंट के बारे में आपकी क्या राए है अपने चार कमेंट सेक्शन में जरूर रिखिए